हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। आज दोस्तों हम इस video में ये देखिए हमारे पास एक मोटर आई है लक्ष्मी कंपनी की, तीन एच पी की है दोस्तों ये, और ये two point twenty five K V है इसके दोस्तों, चौदह सौ चालीस आर पी एम है इसके, ये देखिए। और ये सिंगल फेस की मोटर है दोस्तों। तो इसमें कस्टमर का कहना है दोस्तों कि मोटर हमारी रन नहीं कर रही, मतलब कि चल नहीं रही है। ये घूमने की कोशिश तो करती है पर घूम नहीं पा रही है दोस्तों। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है वो सारी प्रॉब्लम हम आपको बताएंगे, और कैसे इसको दूर करें इस प्रॉब्लम को वो भी आपको इस video में हम बताएंगे। तो दोस्तों आपको बता दें हम, ये सिंगल फेस पे वर्क करती है, सिंगल फेस की मोटर है हमारी दोस्तों। इसमें कुछ इस तरह से तीन कैपेसिटर लगे हुए हैं। एक हमारा ये वाला जो कैपेसिटर है ये हमारा रनिंग का कैपेसिटर है, और ये दो कैपेसिटर हमारे इसके स्टार्टिंग के कैपेसिटर है दोस्तों। तो ये हमारी मोटर घूम नहीं पा रही है, और घूमने का हमारा क्या रहता है इसमें दोस्तों कि हमारे स्टार्टिंग जो कैपेसिटर रहते हैं वो स्टार्ट करने का काम करते हैं, तो वो वर्क नहीं कर पा रहे हैं। इसी कारण से हमने इसको चेक किया है कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें क्या है दोस्तों, हमारी जो मोटर नहीं घूमने के दो कारण रहते हैं। एक, हमारी मोटर जल जाए वो तो हम प्रॉपरली चेक कर ही लेते हैं दोस्तों, पर हमने इसको चेक किया है। इसमें एक हमारा दू, दूसरा कारण भी होता है। एक हमारा इसमें अंदर स्विच लगा हुआ रहता है दोस्तों, आपको पता हो तो centrifugal switch बोलते हैं उसको, और बहुत से उसको चांद स्विच भी बोलते हैं, और उसको क्लच प्लेट भी बोला जाता है दोस्तों, और स्टार्टिंग स्विच भी बोल सकते हो आप उसको। तो हर जगह अपने अपने हिसाब से उसका नाम दे रखा है दोस्तों। तो एक कारण वो हो सकता है उसका दोस्तों, और दूसरा हमारा जो है ये जो हमारे जो स्टार्टिंग कैपेसिटर है दोस्तों, ये भी हो सकते हैं। ये अगर हमारे ख़राब हो जाएंगे तो भी हमारी मोटर उठेगी नहीं दोस्तों, घूमेगी नहीं, हमारी मोटर ऊँ करा करेगी और घूमेगी नहीं दोस्तों। तो ये दो कारण होते हैं इसमें। एक तो हमारा हमारे जो स्टार्टिंग कैपेसिटर रहते हैं इनकी वजह से, और दूसरा हमारा जो हमारा स्विच रहता है अंदर स्टार्टिंग स्विच, उस कारण से दोस्तों हमारी मोटर घूमती नहीं है। तो हम अभी आपको इसको चला के दिखाएंगे पहले बिना रिपेयर किए किस प्रकार से ये कर रही है मोटर, किस प्रकार से साउंड बना रही है और क्यों घूम नहीं रही है। तो इसमें दोस्तों क्या हुआ है, हमारे हमने चेक कर लिया है इसको। हमारे जो ये कैपेसिटर है, इसके स्टार्टिंग जो कैपेसिटर है दोस्तों, ये तो हमारे एकदम ओके है, सही है दोस्तों। अब हमको ऐसे ही लग रहे हैं ये इनका ढक्कन निकल गया है, बाकी ये हमारे सही से वर्क कर रहे हैं दोस्तों। हमारा जो ये स्विच है, इसमें जो स्टार्टिंग स्विच रहता है दोस्तों, centrifugal switch, वो हमारा इसका ख़राब हो गया है, वो वर्क नहीं कर पा रहा है दोस्तों। तो इसको हम बिना खोले बिना खोले दोस्तों हम इसको किस प्रकार से रिपेयर कर पाएंगे और किस तरह से रिपेयर करेंगे और आपको इसको सही करके दिखाएंगे। हमारा हम अलग से इसमें स्विच लगाएंगे दोस्तों, जो कि हमको ये मोटर खोलना भी नहीं पड़ेगी और हमारी मोटर सही से काम करने लग जाएगी दोस्तों। और जब भी हमारी मोटर की वाइंडिंग जलेगी या कुछ होगा तब आ, हम वापस से वो स्विच अंदर डाल देंगे, जो कि हमारा वर्क नहीं कर पा रहा दोस्तों। तो उसके लिए क्या करना होगा, देखिए हम पहले तो आपको बता दें, कुछ इस तरह से इसमें अंदर स्विच लगा हुआ रहता है। ये देखिए, ये centrifugal switch है हमारा, ये इस तरह से वर्क करता है दोस्तों। ये वाला स्विच हमारा मोटर के अंदर लगा हुआ रहता है इसमें दोस्तों। और अब हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों, हम जो स्विच लगाएंगे आपको दिखा दें, हम जो स्विच लगाएंगे हम इसमें इस प्रकार से Bell switch लगाएंगे। ये देखिए, इसको चुटकनी बोलते हैं, बहुत से चुटकनी भी बोलते हैं। और ये Bell switch है दोस्तों। ये देखिए, ये दबने के बाद में वापस ऑटोमेटिक रिटर्न आ जाता है हमारा। ये देखिए, हमको सादा वाला स्विच नहीं डालना है, Bell switch डालना है दोस्तों। तो इसका कनेक्शन किस तरह से किया जाएगा इसमें वो हम आपको बताएंगे, और इससे हमारी मोटर कितना बढ़िया वर्क करेगी वो भी हम आपको बताएंगे। और बिना खोले आप इसको सही कर सकते हो। आप घर पे ही मोटर आपकी अगर कसी हुई हो, चाहे वो चक्की की हो या कुटी मशीन की हो या कंप्रेसर की हो, तो उसमें आप ये सिस्टम कर सकते हो दोस्तों। जब भी आपका स्विच ख़राब हो जाए तो आप बिना खोले इसको रिपेयर कर सकते हो। ये स्विच केवल एक स्विच से आप इसको चालू कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए हम बताते हैं आपको कहाँ पे हमको ये स्विच लगाना होगा और किस तरह लगाना होगा, वो पूरा हम इस video में आपको बताते हैं। तो वीडियो हमारा पसंद आया तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर दिए ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं हम दोस्तों। सबसे पहले तो हम दोस्तों आपको इसको पावर देके इसको चला के दिखाते हैं किस प्रकार से ये कर रही है। तो चलिए हम इसको चालू करके दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसमें पावर लगा दिया है। अब हम इसको चालू करके दिखाते हैं आपको। देखिए किस प्रकार से कर रही है ये, आपको दिखाते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारी मोटर रन नहीं कर पा रही है। ये देखिए, ये साउंड भी आप सुन रहे होंगे। फिर से एक बार चालू करके दिखाते हैं। ये देखिए हमारी मोटर रन नहीं कर पा रही है। तो इसमें क्या है हमारा, इसमें हमारा जो स्विच रहता है वो हमारी इसकी स्टार्टिंग जो कैपेसिटर है उसकी लाइन नहीं जोड़ पा रहा है दोस्तों। तो उसी कारण ये हमारा इसमें ये जो प्रॉब्लम हो रही है वो इसी कारण से हो रही है दोस्तों। तो हम आप आपको ये स्विच इसमें लगा के दिखाएंगे किस प्रकार हमको कहाँ पे लगाना होगा दोस्तों ये। तो चलिए दिखाते हैं हम आपको। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें दोस्तों, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है दोस्तों। और आप इजी तरीके से केवल एक स्विच की मदद से, एक Bell switch आप लगा के बीस रुपये दस रुपये का स्विच लगा के ही ये काम कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए दिखाते हैं हम आपको। तो चलिए दोस्तों, आपको पहले इसका मैं कनेक्शन समझा देता हूँ किस प्रकार से इसका कनेक्शन होगा। तो पहले तो आपको इसके तारों के बारे में पूरी जानकारी दे देता हूँ दोस्तों, किस तरह से इसके तार लगे हुए रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा ये जो आप तार देख रहे हो, ये देखिए, ये इसमें दो दो तार आपस में मिले हुए हैं, अंदर से आए हैं दोस्तों हमारे, जो कि हमारे बाहर की ओर निकलते हैं। तो ये हमारा कॉमन वायर है दोस्तों इसका, जिसमें एक स्टार्टिंग का वायर लगा हुआ रहता है और एक रनिंग का वायर लगा हुआ रहता है दोस्तों। दोनों को मिला के हमारा एक वायर कॉमन बनता है। तो ये हमारा कॉमन वायर हो गया दोस्तों। और दूसरा जो ये है दोस्तों, ये देखिए, ये जो हमारा तगड़ा वाला वायर ये वाले पॉइंट पे जो लगा है, ये वाला वायर दोस्तों, ये हमारा इसका रनिंग का वायर है दोस्तों, जो हमारा अंदर से आया है मोटर में से रनिंग का वायर। तो वीडियो एकदम स्किप ना करें दोस्तों और सही से देखें, और तो ही आपको सही से समझ में आएगा। हम आपको एकदम बराबर सही तरीके से इसमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा रनिंग का वायर हो गया, ये जो इस वाले पॉइंट पे लगा है हमारा, ठीक है दोस्तों। और इसी प्रकार एक दोस्तों ये देखिए, ये दिखा दें हम आपको, ये हमारा स्टार्टिंग का वायर है दोस्तों, जो कि अंदर मोटर में से आता है हमारा। इस तरह से हमारे टोटल चार तार अंदर से निकल के आते हैं, दो रनिंग के रहते हैं और दो दो हमारे स्टार्टिंग के रहते हैं। तो हमने आपको बता दिया, पहला जो हमारा कॉमन बना हुआ है स्टार्टिंग और रनिंग दोनों को मिला के बना हुआ है ये वाला। दूसरा हमारा ये जो है ये हमारा रनिंग का लगा हुआ है ये पॉइंट पे, और यह ये वाले पॉइंट पे हमारा स्टार्टिंग का लगा हुआ है दोस्तों, ये स्टार्टिंग का लगा हुआ है। तो ये हमारे चार तार तो ये हो गए दोस्तों। अब हमारे दो तार और अंदर से निकल के आते हैं जो कि हमारे centrifugal switch के रहते हैं, या फिर आप स्टार्टिंग स्विच बोल दीजिए उसको, क्लच प्लेट जो रहती है हमारे अंदर उसका आते हैं दो तार। तो देखिए एक तार तो ये हमारा यहाँ पे लगा हुआ है, ये इस प्रकार से यहाँ से निकल के आया है येलो वाला दोस्तों, ये वाला। और दूसरा दोस्तों हमारा ये देखिए कुछ इस तरह से ये वाला वायर हमारा निकल के आया है इसमें ब्लैक वाला दोस्तों, ये देखिए। तो ये ब्लैक और येलो ये हमारे दो स्विच के तार है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। और अब ये जो तार दिख रहे हैं आपको, ये हमारे कैपेसिटर के तार हैं। इस पे हमारे जो जो रनिंग वाला तार है इस पे हमारे तीन कैपेसिटर के तार लगे हुए हैं दोस्तों। एक हमारे रनिंग कैपेसिटर का लगा है और दो हमारे स्टार्टिंग कैपेसिटर के लगे हैं। ये हमारे दो तार दोस्तों हमारे स्टार्टिंग कैपेसिटर के हैं और ये वाले जो दो तार हैं हमारे, ये देखिए, ये भी हमारे स्टार्टिंग कैपेसिटर के हैं जो कि यहाँ पे लगे हुए हैं। और आपको हमने बता दिया, ये हमारा येलो वाला जो वायर है ये हमारा स्टार्टिंग स्विच जो अंदर से आता है क्लच प्लेट जो, उसका तार है दोस्तों ये। और ये जो ब्लैक वाला है ये भी हमारा हमारे स्विच का तार है। तो हमको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमको क्या करना होगा, हमको ये पहले हमारा ये स्विच ख़राब है तो हम ये दो स्विच के दोनों तार यहाँ से हटा देना हमको। तो देखिए सबसे पहले तो हमको ये काम करना है, ये तार हमारे स्टार्टिंग स्विच के जो है अंदर से वो हटा देना है। इस तरह से देखिए हम हटा देंगे इनको। और ये वाला हमारा एक है, इसको भी हम यहाँ से हटा देंगे। तो ये हमने दोनों तार निकाल देना है दोस्तों। सबसे पहले तो हमको ये काम करना है। अब हमको आगे क्या करना है वो हम आपको बताते हैं। ये हमने दोनों तार निकाल दिए हैं, देखिए यहाँ से और यहाँ पे लगे हुए थे हमारे आते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमको क्या करना है, ये वाली जो हमने चुटकनी आपको बताई थी जिसको Bell switch भी बोलते हैं, इसमें हमको दो तार कुछ इस तरह से ये देखिए ले लेना है, निकाल लेना और दोनों पॉइंट पे हमारे एक एक कस लेना है इसमें। तो ये कस के हम कस लिए हमने इसमें, और इसको हम ऊपर का जो केप रहता है वो लगा देते हैं। फिर आपको इसका कनेक्शन करके दिखाएंगे उसमें किस प्रकार से हमारा तार लगाया जाएगा। तो चलिए हम जल्दी से इसको कस देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। दोस्तों अब हमको क्या करना है, ये हमने तार इस तरह से कंप्लीट कर लिए चुटकनी में, दो तार हमारे इस तरह से निकाल लिए हैं। अब ये हमको कहाँ पे लगाना है वो आपको दिखाते हैं। जहाँ से हमने जो जिन जिन पॉइंट पे से हमने स्टार्टिंग स्विच जो हमारा अंदर के स्विच के जो तार निकाले हैं दोस्तों, वहीं पे हमको एक एक तार दोनों जगह लगा देना है इसके, और फिर आ, इसको वहीं पे हमको अटैच कर देना है। यहाँ पे कस सकते हो या आप डायरेक्ट जॉइंट भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो चलिए हम यहाँ पे जल्दी से इसको बिठा देते हैं और फिर आपको इसको चालू करके भी दिखाएंगे किस प्रकार से ये वर्क करेगी दोस्तों। तो देखिए हम ये यहाँ पे हमारा एक वायर यहाँ पे लगा हुआ था, ये देखिए, जो कि हमारे दोनों तार कैपेसिटर के हैं केवल ये दोस्तों, ये हमारे दोनों तार स्टार्टिंग कैपेसिटर के हैं दोस्तों। तो एक तो हमको तार चुटकनी का हमारा इसके साथ में ये देखिए जोड़ देना है, कस देना है हमको कुछ इस तरह से।
ये देखिए कुछ इस तरह से हमने एक तार तो हमारा यहाँ पे लगा दिया है और ये हमारे दोनों तार स्टार्टिंग के हैं दोस्तों, स्टार्टिंग कैपेसिटर के। तो देखिए दोस्तों एक तार तो हमने यहाँ पे लगा दिया जो कि हमारे स्टार्टिंग कैपेसिटर के दोनों तार लगे हुए हैं, जैसे कि हमने आपको आगे बताया। और दूसरा हमको तार चुटकनी का हमारा यहाँ पे लगाना है, जो कि हमारा स्टार्टिंग का तार अंदर से आया हुआ है दोस्तों। जो हमारी स्टार्टिंग का तार अंदर से आया हुआ वहाँ पे हमको एक तार लगा देना है। ये हमें याद रखना है दोस्तों, आपको स्टार्टिंग का जो हमारा अंदर से तार आया उसी पे ये चुटकनी का हमारा तार लगाना है। हमको रनिंग पे रनिंग के तार पे नहीं लगाना है इसको, नहीं तो आपकी मोटर में दिक्कत आ जाएगी। लगा देंगे इस तरह से दोस्तों हम, और इसको इसके बाद में आपको हम चालू करके भी दिखाएंगे। तो कुछ इस तरह से हमने देखिए ये चुटकनी हमारी इसमें लगा दी है Bell switch. तो ये किस तरह से वर्क करेगी ये आप आपको हम बताएंगे इसमें। तो देखिए हमको क्या करना होगा दोस्तों, जैसे ही हमारा इसमें पावर देंगे मोटर में, जब इसको हम Bell switch को दबा के छोड़ देना है दोस्तों। हमको केवल हमको एक या दो सेकंड के लिए इसको दबा के रखना है और छोड़ देना है दोस्तों। हमारी मोटर रन हो जाए और इसको छोड़ देना होगा दोस्तों हमको। तो देखिए हमारी मोटर किस तरह से बढ़िया से वर्क करती है, आपको दिखाते हैं हम चालू करके किस तरह से वर्क करती है। ये देखिए अभी हमने स्विच नहीं दबाया और देखिएगा आप मोटर को चालू करते हैं तो हमारी, जब तक हम स्विच नहीं दबाएंगे हमारी मोटर रन नहीं करेगी और स्विच दबाने पे हमारी मोटर रन करने लग जाएगी। तो चलिए हम चालू करके दिखाते हैं। ये देखिए अभी रन नहीं कर रही। ये देखिए अब जैसे ही हम स्विच दबाया, ये देखिए दबा के हमको इस तरह छोड़ देना है, ये हमारी मोटर रन करने लग गई दोस्तों इस तरह से। तो इस तरह से दोस्तों हमारा ये Bell switch इसमें काम करेगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारी मोटर इसमें वर्क करेगी दोस्तों। तो चलिए हम आप बंद करते हैं इसको। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप बहुत ही इजी तरीके से केवल पाँच मिनट में आप इसको ये काम कर सकते हो दोस्तों। ये वीडियो तो हमारा इतना बड़ा इसलिए हो गया कि हम आपको अच्छी तरह इसमें समझा रहे थे कि किस तरह से हमको इसकी वायरिंग करना है, नहीं तो आपको इसको लगाने में केवल पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं लगेंगे दोस्तों। तो इस तरह से ये स्विच लगाने से आपका मोटर जो है स्टार्टिंग स्विच अगर ख़राब भी हो गया हो तो आपको इसमें आपको मोटर को खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप वहीं पे इसको मोटर को रिपेयर करके चालू कर सकते हो दोस्तों। तो I hope तो दोस्तों आपको अच्छे से इसमें समझ में आ गया होगा। और इसके बाद में हम एक वीडियो और लाएंगे दोस्तों, जिसमें हम आप केवल आपको चुटकनी का ही कनेक्शन करके दिखाएंगे किस प्रकार से चुटकनी का कनेक्शन किया जाता है, जिसमें हम नई वाइंडिंग करेंगे और उसमें हम आपको दिखाएंगे किस तरह से ये चुटकनी का हमको बाहर अगर हमको स्टार्टिंग स्विच नहीं लगाना और चुटकनी का ही कनेक्शन करना हो तो किस तरह से करना होगा दोस्तों, उसका भी हम एक वीडियो बना के दिखाएंगे आपको। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.